बेगूसराय में दर्दनाक सड़क हादसे ने दो लोगों को मौत की नींद सुला दिया। घटना साहेबपुर कमाल थाना क्षेत्र के जाफर नगर की है, जहां मृतक उदय चौरसिया और बबलू यादव बेगूसराय से गिट्टी बेचकर वापस जा रहे थे। तभी तेज रफ्तार से आ रहे बालू के ट्रक ने गाड़ी में ठोकर मार दी, जिससे दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गई। वहीं इस हादसे में दो लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। हादसे के बाद ही ट्रक का चालक मौके से फरार हो गया। फिलहाल पुलिस ने मौके पर पहुंचकर ट्रक को कब्जे में ले लिया है और साथ ही दोनों शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। पंजाब केसरी टीवी के लिए बेगूसराय से संतोष श्रीवास्तव की रिपोर्ट।